Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बना रहे हैं आलू गोश्त। तो उसके लिए यहाँ मैंने आधा किलो गोश्त अच्छे से वॉश कर लिया और ये आधा किलो आलूओं को कट कर लिया है। ये नए आलू हैं फ्रेंड्स, आलू गोश्त बहुत अच्छा बनता है इस तरह से। देखिए यहाँ मैंने कुकर गैस पर रख दिया है। अब मैं सबसे पहले इसमें मस्टर्ड ऑयल डालूँगी। यहाँ मैंने ये तीन चम्मच मस्टर्ड ऑयल डाल दिया है फ्रेंड्स। ऑयल आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब जब ये हमारा ऑयल अच्छे से पक जाएगा तो हम इसमें सबसे पहले फ्रेंड देखिए गोश्त डाल देंगे। गोश्त डालने के बाद देखिए अब मैंने इसमें ये पिसा हुआ धनिया ऐड कर दिया है दो चम्मच। एक चम्मच और डाल देंगे, तीन चम्मच डाल दिया है मैंने ये धनिया। और आधा चम्मच मैंने हल्दी डाल दी है। और ये एक चम्मच लाल मिर्च। और ये दो चम्मच डालेंगे हम लहसुन अदरक का पेस्ट।
वो तो आई ना नहीं।
देखिए, और ये यहाँ मैंने प्याज को कट कर लिया था, दो प्याज़ों को। उनको भी डालकर अच्छे से सब चीज़ों को हम मिक्स कर देंगे फ्रेंड्स।
वो तूने इस पर तेल वाला लगा दिया यूँ वाला।
और देखिए अब मैंने इसमें पानी डाल दिया फ्रेंड्स आधा गिलास। और इसमें अभी हम नमक डाल देंगे। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। ये देखिए अब ये मैंने इसमें दो तेज़पत्ता डाल दिया है।
और
देखिए अब इसमें उबाल आने लगा है, मैं ढक्कन लगा दूँगी। इसकी हम चार पांच सीटी ले लेंगे, पंद्रह बीस मिनट में ये गल जाएगा। देखिए ये हमारा गोश्त गल चुका है। अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे धीमी धीमी आंच पर। देखिए अब इसमें हम दो तीन ये हरी मिर्च बड़े बड़े कट करके डाल देंगे। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। ये हरी मिर्चें जो डालनी है हमें भूनते हुए ये गोश्त में डालनी है, जिस टाइम हमारा गोश्त भुन रहा हो। अब मैंने गैस को थोड़ा तेज़ कर दिया है, मीडियम फ्लेम कर दिया है। अब इसे मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेना है। पंद्रह बीस मिनट में अच्छे से ये भुनकर हमारा गोश्त रेडी हो जाएगा। खूब अच्छे से भून लेना है फ्रेंड्स, बहुत टेस्टी लगता है इस तरह से आलू गोश्त बनाएंगे तो आप। देखिए फ्रेंड्स भुन चुका है हमारा गोश्त बहुत अच्छे से, तेल अलग हो गया है, मसाला अलग हो गया है। देखिए इसमें जी हरी मिर्च डाली है, कितनी अच्छी लग रही है फ्रेंड्स। बहुत देखने में भी अच्छी लगती हैं ये मिर्चें फ्रेंड्स, और खाने में भी बहुत ही टेस्टी लगती हैं। बहुत टेस्टी आलू गोश्त बनकर तैयार होने वाला है। अभी हमारा गोश्त देखिए अच्छे से भुन चुका है।
ये देख सकते हैं आप, बहुत अच्छे से भुन चुका है फ्रेंड्स। अब हम इसमें आलू ऐड कर देंगे जो मैंने आलूओं को धोकर कट करके रख लिया था। ये देखिए आलू डाल दिए हैं मैंने अब ये इसमें। और इन आलूओं को डालकर भी हम फ्रेंड्स दो चार मिनट तक अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए इस तरह से मिक्स करते हुए अच्छे से भून लेंगे हम। ये देखिए फ्रेंड्स अच्छे से भून लेंगे इसी तरीके से पाँच दस मिनट तक। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इस तरीके से हम आलूओं को भी डालकर कोई भी सब्ज़ी डालें और पहले उसे भून लेते हैं। अब हम इसमें पानी ऐड कर देंगे फ्रेंड्स। देखिए बहुत अच्छे से भुनकर रेडी हो चुका है हमारा गोश्त। आलू गोश्त ही हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। अब हम इसमें फ्रेंड्स पानी ऐड कर देंगे। बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हो जाएगा ये हमारा आलू गोश्त।
देखिए और दिख रही है।
देखिए फ्रेंड्स, पानी जिसमें डालना है आप अपने हिसाब से डालेंगे।
अल्लाह कैसे उड़ रहे हैं यहाँ से भी।
अगर आप चाहें तो ग्रेवी को थोड़ा थिक भी रख सकते हैं। मैं यहाँ शोरबे वाले आलू गोश्त बना रही हूँ। मैंने यहाँ इसमें फ्रेंड्स एक गिलास पानी ऐड किया है। आप चाहें तो आधा गिलास पानी भी डाल सकते हैं, आधा गिलास से कम भी डाल सकते हैं। अगर आप आधा गिलास पानी इसमें डालेंगे तो ये भुनवा गोश्त रहेगा, फिर इसकी ग्रेवी थिक रहेगी। देखिए यहाँ पर ये आलू गोश्त बनकर हमारे रेडी हो चुके हैं, गल चुके हैं हमारे आलू। सिर्फ मैंने एक ही सीटी ली थी क्योंकि ये नए आलू हैं फ्रेंड्स। ये देखिए अब फ्रेंड्स मैं इसमें एक चम्मच जो मेरा होममेड गरम मसाला है, आधा चम्मच डाल दिया है मैंने, इसको डाल देंगे और इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स। और इसे डालने के बाद हमें चम्मच से नहीं चलाना है, बस ऐसे ही घुमा देना है कुकर को पकड़ के, जिससे कि हमारे आलू टूटे नहीं, क्योंकि इसमें नए आलू हैं, आलू गल चुके हैं। अगर हम ज़्यादा चलाएंगे तो टूट जाएंगे। देखिए अब यहाँ मैंने ये हरा धनिया डाल दिया है गार्निश के लिए, कितना अच्छा लग रहा है ये हरा धनिया इसमें। आलू गोश्त अगर आप बनाएंगे तो फ्रेंड्स हरा धनिया बिल्कुल ज़रूर ज़रूर डालें इसमें, नहीं तो इसके बिना टेस्ट अधूरा रह जाता है। देखिए आलू गोश्त बनकर हमारे रेडी हो चुके हैं फ्रेंड्स। मैंने सर्विंग बाउल में करके आपको दिखा दिया है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और कमेंट्स बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर ज़रूर बताएं कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।